हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं अमित कुमार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल 1 Day Exampur में। बात करेंगे साइंस के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के बारे में जो आपकी परीक्षा में काफ़ी हेल्प करेंगे। ये संभावित प्रश्न है जो NTPC और ग्रुप डी में पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर, मानव महिला में सबसे बड़ी सेल है तंत्रिका कोशिका, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी या फिर मादा अंडे। प्रश्न संख्या एक का सही जवाब डी, ठीक है, मादा अंडे मानव महिला में सबसे बड़ी कोशिका सेल है। अगला प्रश्न, आवर्त सारणी समूह सत्रह में प्रतिनिधित्व है अल्काली धातु, गैर धातु या फिर नोबेल गैस या हैलोजन। प्रश्न संख्या दो का सही जवाब डी, हैलोजन। ग्रुप सत्रह के जितने धातु होते हैं उनको हैलोजन कहा जाता है, ठीक है। और इसमें इसके अंतर्गत जो धातु आते हैं उनको ऋणायन, ये सब के सब ऋणायन होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा धातु है? सेलेनियम, ब्रोमाइन, हाफमैनियम या फिर क्लोरीन। प्रश्न संख्या तीन का सही जवाब सी, हाफमैनियम, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आवर्त सारणी में एक्टिनाइड्स की संख्या है कितनी? चौदह, चार, छः या फिर सात। प्रश्न संख्या चार का सही जवाब ए, चौदह। एक्टिनाइड्स की जो है चौदह और लेंथेनाइड्स की भी संख्या चौदह है, तो टोटल अट्ठाईस हो जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्रकाश तरंगे हैं इलेक्ट्रोमैकेनिकल वेव या फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव या फिर इलेक्ट्रो ऑप्टिकल वेव, ठीक है, या फिर मैग्नेटो ऑप्टिकल वेव। प्रश्न संख्या पाँच का सही जवाब होगा बी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है। कार्बन के दो समस्थानिक के अनुपात को निर्धारित करके जीवाश्म की आयु का पता लगाया जा सकता है किस आई, आइसोटोप के द्वारा, ठीक है। तो कार्बन बारह और कार्बन तेरह के द्वारा, कार्बन बारह और कार्बन ब्लॉक या फिर कार्बन बारह और कार्बन चौदह के द्वारा या फिर कार्बन तेरह और कार्बन चौदह के द्वारा। तो प्रश्न संख्या सिक्स का सही जवाब होगा सी, कार्बन मान बारह और कार्बन चौदह के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, टेफ्लॉन है फ्लोरोकार्बन, हाइड्रोकार्बन, पेस्टनाशी या फिर कीटनाशी। तो टेफ्लॉन जो है, तो प्रश्न संख्या सात का सही जवाब होगा फ्लोरोकार्बन, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा धातु खनिज नहीं है?
हेमेटाइट, बॉक्साइट, जिप्सम या फिर लिमोनाइट। प्रश्न संख्या आठ का सही जवाब सी, जिप्सम। जिप्सम जो है यह खनिज धातु नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, सिरका में कौन सा एसिड पाया जाता है? सिरका में कौन सा एसिड पाया जाता है? ठीक है, लैक्टिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, मेलेइक अम्ल या फिर एसिटिक अम्ल। प्रश्न संख्या नौ का सही जवाब डी, एसिटिक अम्ल सिरका में पाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, दूध का एक उदाहरण है घोल, कोलाइडियल घोल, पायसन या फिर एयर घोल। प्रश्न संख्या दस का सही जवाब सी, पायसन। दूध का एक पायसन जो है दूध का एक उदाहरण है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अंग पित्तरस नामक द्रव का उत्पादन करता है? यकृत, अग्न्याशय, पित्ताशय या फिर गुर्दा। प्रश्न संख्या ग्यारह का सही जवाब ए, यकृत जो है तो पित्तरस का, पित्तरस नामक द्रव का उत्पादन करता है, करता है, ठीक है, यकृत से निकलता है पित्तरस, ठीक है। अगला क्वेश्चन, किसी मनुष्य का भार पृथ्वी पर यदि 360 न्यूटन है तो अब चंद्रमा पर उसका भार कितना होगा? 600 न्यूटन, 60 न्यूटन, 1000 न्यूटन या फिर 100 न्यूटन। अगर किसी भी मनुष्य का पृथ्वी पर 360 न्यूटन भार है तो उसका चंद्रमा पर एक छठवां भाग होगा, ठीक है, तो 60 न्यूटन हो जाएगा। बी इसका सही आंसर होगा, ठीक है, 12 का बी। अगला क्वेश्चन, अदिश राशि है ऊर्जा, बलाघूर्ण, संवेग या फिर उपयुक्त सभी। प्रश्न संख्या तेरह का सही जवाब ए, ऊर्जा, अदिश एक ऊर्जा राशि, ठीक है। निम्नलिखित में से सदिश राशि है कौन सी? वेग, द्रव्यमान, समय, लंबाई। प्रश्न संख्या चौदह का सही जवाब ए, वेग। वेग जो है तो यह सदिश राशि है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, सामान्य दृष्टि वाले युवा वयस्क के लिए अलग अलग दृष्टि की कम दूरी इसे इसके बारे में है क्या चीज? तो 25 मीटर, 2.5 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर या फिर 2.5 सेंटीमीटर। तो इसका सही जवाब होगा 15। प्रश्न संख्या 15 का सही जवाब सी, 25 मीटर, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कैल्शियम कार्बाइड पर पानी डालने पर निम्नलिखित में से कौन सी गैस का उत्पादन होता है? प्रश्न संख्या 16, मीथेन का, मीथेन का, एथेन का, इथिलीन का या फिर एसिटिलीन का। प्रश्न संख्या 16 का सही जवाब डी, एसिटिलीन, ठीक है।
अगर हम कैल्शियम कार्बाइड पर पानी डालते हैं तो उससे जो गैस का उत्पादन होता है वह एसिटिलीन होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, सूक्ष्म जीवों द्वारा जैविक यौगिकों से अल्कोहल उत्पादन की प्रक्रिया किस नाम से जानी जाती है? दहन से, किण्वन से, अवायवीय से या फिर एरोबिक श्वसन से? प्रश्न संख्या सत्रह का सही जवाब बी, किण्वन, ठीक है। अगला क्वेश्चन, बायोडीजल किससे उत्पादित किया जाता है? मटैसिया से, मटैसिया से, ठीक है, या फिर मालवेसी से, लिलिएसी से या फिर एफोरविएसी से। प्रश्न संख्या अट्ठारह का सही जवाब होगा डी, एफोरविएसी से, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा तरल सोने के नाम से जाना जाता है? प्रश्न संख्या उन्नीस, पेट्रोलियम, प्लेटिनम, अम्लराज, पायरिन। तो इसका सही जवाब होगा ए, पेट्रोलियम।